Hello and welcome to Apex Stenographers YouTube channel. और आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा Pitman shorthand series को कंटिन्यू करते हुए chapter 19th upward and downward L and S H. इसके पहले हमने 18 चैप्टर्स ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं, तो जिन्होंने अगर पीछे के नहीं देखे हैं तो आप playlist में जाओ, प्ले playlist में एक से लेकर 18 चैप्टर्स तक के वीडियोस पड़े हुए हैं, आप उनको देखो। हम लोग पूरी पिटमैन सीरीज़ ख़त्म करेंगे, जो ग्रीन वाली बुक होती है वो पूरी ख़त्म करेंगे। आपने करना कुछ नहीं है, सिर्फ ये वीडियो देखो और उस बुक से उसके सारे एक्सरसाइजेस बनाओ, ट्रांसक्रिप्शन बनाओ और आंसर की से चेक करो। बाकी सारी चीज़ें वीडियो में देखो और सीखो, बाकी कुछ नहीं करना, अब ग्रामर लोगों से याद करना है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर 19th को, upward and downward L and S H. अब मैंने कॉन्सोनेंट वाले चैप्टर में एल एंड एस एच के बारे में बताया था, इसके कॉन्सोनेंट्स कैसे बनते हैं, इसके आगे पीछे वॉवेल्स हम लोग कैसे लगाते हैं, ये सब आपको मालूम है। इसमें हम लोग इसका यूज़ देखेंगे कि हम लोग अपवर्ड एल और डाउनवर्ड एल को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। वैसे तो ये भी मैंने पिछले चैप्टर्स में बता रखा है, लेकिन इसमें कुछ और एक्स्ट्रा रूल्स एडेड हैं तो वो बताएंगे। और एस एच को हम लोग कब लगाते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, अगर वॉवेल प्रिसीड कर रहा हो या वॉवेल फॉलो कर रहा हो या कोई हुक हो तो कैसे लगाते हैं, ये देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले रूल से। पहला रूल हमारा कह रहा है the stroke L whether initial और final is most commonly written upward. तो एल जो है वो हमारा कॉमनली अपवर्ड लिखा जाता है, नीचे से ऊपर की ओर लिखा जाता है। सबसे जो कॉमन है एल हमारा, सबसे ज़्यादा वर्ड इसी पे बनते हैं जो नीचे से ऊपर की ओर एल जाता है। जैसे आप देखो पहला वर्ड है लैप्सेज, तो एल एबव the line है तो ए का वॉवेल है उसमें एल ए पी और एस, लैप्स। दूसरा वर्ड है स्पेल, ऑन the line है तो सेकंड पोजीशन का वॉवेल है स्पेल। तीसरा हमारा लोड है वर्ड, इसमें भी देखो सेकंड प्लेस का वॉवेल है तो ऑन the line है और एल अपवर्ड है। डीले में भी देखो एल अपवर्ड है, एल ई जी में भी एल अपवर्ड है, जेली में भी अपवर्ड है, लेक, कोल, लोफ, फेलो, इन सब में एल अपवर्ड है जो कि इसका मोस्ट कॉमन फॉर्म है। अगला रूल देखो, एल प्रीसीडिंग और following curve and circles. When L immediately precedes और follows a circle which is attached to a curve, it is written in the same direction as the circle. तो दूसरा रूल कह रहा है कि अगर हमारा जो एल है वो किसी ऐसे सर्कल के साथ जुड़ता है जो कि किसी कर्व से अटैच्ड है। मान लो ये सर्कल है, ये एस का और ये वी वाले कर्व से अटैच्ड है, तो इसके अगर पहले एल आता है, इसके पहले अगर एल आता है तो हम लोग डाउनवर्ड लिख देंगे ताकि ये इजीली एस में अटैच हो सके, ठीक है। और कह रहा है कि अगर एल जो है वो एस के बाद आता है, ठीक है। ये तो पहले आ गया एल और उसके बाद आया एस, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको डाउनवर्ड बना दिया। लेसन में जैसे हम लोग बना रहे हैं, यहाँ पर देखो लेसन में कि यहाँ पर एस और एन था पहले से, ठीक है। लेसन में एस और एन था और ये प्रीसीड कर रहा था एल को, यानी एल इसके पहले आ रहा था, तो हमने एल डाउनवर्ड लगा दिया, जो भी हमें सहूलियत हो। और यहाँ पर देखो नेज़ल में, नेज़ल में एन ए एस पहले आ रहा था और यहाँ एल फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एल को डाउनवर्ड बनाया है, ना कि अपवर्ड ऐसे। अगर हम लोग यहाँ चाहें तो अपवर्ड बना सकते हैं और अगर आपको पढ़ने में आता है तो आप ऐसे बना के पढ़ सकते हो, लेकिन रूल के हिसाब से देखो तो ये ज़्यादा इजी पड़ता है। नेज़ल बनाओगे तो ये ज़्यादा इजी है, ये क्रॉस का साइन बनाना ज़्यादा इजी है क्योंकि यहाँ से मोशन चेंज हो जाती है। यहाँ पे अगर आप सर्कल लगाओगे तो मोशन चेंज हो जाएगा, इसलिए बेटर है कि आप रूल के अकॉर्डिंग ही चलो। उसी तरीके से देखो ये वेसल, ये भी उसी तरीके से वी ई एस और डाउनवर्ड एल, आप ऐसे भी बना सकते थे, लेकिन ये देखो ये तो एक तो आउटलाइन देखने में अच्छी नहीं लग रही है, उसके बाद यहाँ पर से आपका डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है तो पेंसिल या पेन घुमाने में ज़्यादा दिक्कतें आएंगी, इसलिए वी के साथ हम लोग एल डाउनवर्ड यहाँ पे ले लेंगे वेसल में। आप चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझना आपको है, ठीक है। अगले रूल पे चलते हैं। L after N and N G, after the strokes N and N G final L is written downward so as to avoid a change of motion as in only. ठीक है, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि एन और एन जी के बाद अगर एल आता है फाइनली तो एल को हम लोग डाउनवर्ड लिखते हैं ताकि हमारा मोशन चेंज ना हो। यहाँ पे वही चीज़ है, देखिए जैसे देखो ओनली है, ओनली, ओनली में एन के बाद हमने एल डाउनवर्ड लिया, हम चाहते तो एल अपवर्ड ले सकते थे, लेकिन ये क्या होता है यहाँ हमने रुकना पड़ता और रुकने के बाद एल हम लोग को ऊपर बनाना पड़ता, ऊपर की तरफ। तो ये अपवर्ड एल अगर हम लोग लेते तो हम हमारा यहाँ पे टाइम ज़्यादा जाता। और यहाँ पे आप देखो ये एक फ्लो में आ जाता है, यहाँ पे अगर हम लोग ओनली ऐसे लिखते हैं डाउनवर्ड एल के साथ तो एक फ्लो में आता है, इसलिए जब भी एन और एन जी होगा तो डाउनवर्ड एल ज़्यादा बेटर आपको आउटलाइन और जल्दी बना के देगा। जैसे रॉन्गली में भी देखो एन जी के बाद एल डाउनवर्ड जल्दी बनता है, ठीक है। और उसके बाद इसकी, इसका एक और बेनिफिट है, जैसे आप मैनली लिखते हो, मैनली, अगर आप मैनली में एल डाउनवर्ड आपने लिखा है तो इससे एक फ़ायदा ये भी मिलेगा कि अगर मैनलीनेस आ जाए तो इसमें आप एन और एस लगा सकते हो, और ये आपका जो अपर लाइन है और नीचे का लाइन है, जो डायरी की दो लाइनें होती हैं, उस बीच में ये आ भी जाएगा, ये किसी को क्रॉस नहीं करेगा। लेकिन अगर आप मैनली ऐसे लिखते हो फिर एन एस ऐसे लिखते हो तो ये देखो स्ट्रोक कितना लंबा हो गया, ठीक है। तो ये पढ़ने में भी आप कंफ्यूज हो जाओगे कभी कभी कि क्या लिख दिया। तो आप एन जी के बाद डाउनवर्ड एल को ही फॉलो करो ताकि, और उसके डेरिवेटिव्स में भी डाउनवर्ड एल को ही फॉलो करो। अगर उस वर्ड में कुछ और जुड़ के कोई नया वर्ड बन रहा है, जैसे देखो ये एन लिस्ट, एन लिस्ट है, ठीक है, ये एन लिस्ट है और एन लिस्टिंग बन रहा है, तो इसी में एन जी हमने लगा दिया तो ये ये डाउनवर्ड एल से फ़ायदा ये हुआ कि इसमें हमारा एक और वर्ड निकल गया, एनलिस्ट तो था ही, एनलिस्टिंग भी निकल गया। और अगर हम इसको अपवर्ड लिखते, एन लिस्ट इंग ऐसे लिखते तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप पढ़ सकते हो और पढ़ने में आ रहा है तो, लेकिन ईजी यही ईजी यही रहता है, ईजी ये लिखने में ईजी रहता है। चलिए अगले रूल पे चलते हैं। L and vowel indication. For the purpose of vowel indication initial L is written downward when preceded by a vowel and followed immediately by a horizontal, not hooked or circled initially. दस देखो, जब कभी एल के पहले एल के एल के पहले अगर कोई वॉवेल आ रहा है, ये एल है इसके पहले कोई वॉवेल आ रहा है, तो आप डाउनवर्ड एल लिखोगे तो वॉवेल को पोजीशन करने में ज़्यादा बेहतर रहता है और इजी रहता है। और अगर एल के बाद वॉवेल, एल के पहले वॉवेल ना आके एल के बाद वॉवेल आ रहा है तो एल अपवर्ड लिखो तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है। अब देखो एग्जाम्पल से समझो, जैसे यहाँ पे अलाइक है, यहाँ पे ए पहले है, वॉवेल पहले है, एल बाद में है, तो डाउनवर्ड एल लिखा हमने, और उसी तरह हमने लिखना है लाइक, तो हमने एल आई के लिखा, ठीक है। यहाँ पे एल हमने अपवर्ड लिया, लाइक में एल अपवर्ड लिया, इसमें अपवर्ड लिया, इसमें डाउनवर्ड लिया। अब देखो दोनों वर्ड्स में सिर्फ एक वॉवेल का अंतर है, इसमें यहाँ पे वॉवेल पहले नहीं है, नहीं तो आप बोलोगे ऐसे भी अलाइक हो जाएगा, यहाँ पे ए लगा दो फिर एल और फिर आई, ऐसे भी अलाइक बना दो। लेकिन यही तो दिक्कत है, यहाँ पे आपको दोनों स्ट्रोक्स में डिफरेंस रखना है। अगर आप ए एल आई के अलाइक और एल आई के लाइक ऐसे लिखोगे तो दोनों, अगर आपने ये वॉवेल देना आप भूल गए तो आप तो उसको गलत पढ़ लोगे। तो अगर आप यहाँ वॉवेल देना भूल भी जाओगे तो आपको पता है ये लाइक है और वो एलाइक है, आपको डिफरेंस मालूम है। तो इसलिए भी ये ज़रूरी होता है ताकि दो वर्ड्स में, दो हमारे जो आउटलाइंस हैं उसमें डिफरेंस भी बना रहे। चलते हैं अब अगले रूल पे। Also for the purpose of vowel indication final L is written downward after F, V, S K or a straight up stroke when no vowel follows and upward when followed by a vowel. ये रूल हमें ये बता रहा है कि एफ, वी और एस के या कोई स्ट्रेट अप स्ट्रोक के बाद हम लोग एल को डाउनवर्ड लिखते हैं अगर उसके बाद कोई वॉवेल नहीं है, और एल को अपवर्ड लिखते हैं अगर उसके बाद कोई वॉवेल है। जैसे यहाँ पे देखो फॉल है, फॉल में यहाँ एफ ओ का वॉवेल और एल, एल डाउनवर्ड है क्योंकि एल के बाद यहाँ पे कोई वॉवेल नहीं है इसलिए एल डाउनवर्ड है फॉल में। वहीं पे फॉलो में, फॉलो में एल अपवर्ड है क्योंकि एल के बाद यहाँ पे ओ का वॉवेल है।
उसी तरीके से देखो यहाँ वेल, वेल में एल डाउनवर्ड है क्योंकि एल के बाद वॉवेल नहीं है, और वैली में एल अपवर्ड है क्योंकि एल के बाद वॉवेल है। यहाँ देखो स्केल में एल डाउनवर्ड है क्योंकि एल के बाद वॉवेल नहीं है, और सीली में एल अपवर्ड है क्योंकि एल के बाद आई का वॉवेल है। उसी तरह रूल में एल के बाद वॉवेल नहीं है, लेकिन रूली में आई का वॉवेल है तो एल अपवर्ड है। अगला रूल देखते हैं, medial S is generally written upward. Medial S यानी कि वैसा, सॉरी मीडियल एल यानी कि वैसा एल का कॉन्सोनेंट जो कि बीच में आ रहा हो, उसको हम लोग जनरली ऊपर की तरफ लिखते हैं, यानी कि नीचे से ऊपर की ओर लिखते हैं, अपवर्ड लिखते हैं। But either form is used for an easier joining. लेकिन अगर हमारा ज्वाइनिंग डाउनवर्ड से भी अच्छा हो रहा है तो हम डाउनवर्ड लिख लेंगे, अपवर्ड से अच्छा हो रहा है तो हम लोग अपवर्ड लिख लेंगे। जैसे देखो यहाँ अनलोड में अपवर्ड है लेकिन अनलॉक में डाउनवर्ड है। अनलॉक में क्यों है डाउनवर्ड? अनलॉक में डाउनवर्ड इसलिए क्योंकि अगर हम लोग अनलॉक ऊपर लिखें तो ये देखो आउटलाइन अजीबोगरीब बन जाता है, या आउटलाइन में कोई डिस्टिंक्ट क्लैरिटी नहीं मिलती कि एन कहाँ ख़त्म हो रहा है, एल कहाँ शुरू हो रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे हम लोग एल डाउनवर्ड लिखते हैं तो हमें क्लियरली दिख रहा है कि अनलॉक कहाँ से कहाँ तक है, एन कहाँ तक है, एल कहाँ से शुरू हुआ, के कहाँ पे, सब कुछ दिखता है। तो जैसा हम लोग को आउटलाइन अच्छा लगे, अगर एल ऊपर वाला बनाए और अपवर्ड बनाए और हमारा आउटलाइन एकदम क्लियर कट दिख रहा है और अच्छे से समझ में आ रहा है और बाकी किसी आउटलाइन से नहीं मैच कर रहा है, बिल्कुल अलग आउटलाइन है, तो वैसे बना लो आप, ठीक है। देखो यहाँ पे जैसे ये है फैसिलिटी, फैसिलिटी में हमने एल को अपवर्ड लिया है। अगर यहाँ पे हम लोग ऐसे लेते फेस और एल I T I, तो देखो यहाँ एल और टी एक समान हो गया, पता ही नहीं चल रहा है कि एल कहाँ है टी कहाँ है, ठीक है। और ये हमारा जो डायरी का लाइन होता है ये इतना ही होता है, तो ये तीसरे लाइन में घुस जाएगा, तो वैसा भी हम लोग को नहीं करना है, इसलिए फैसिलिटी में हमने ऐसे किया ताकि ये डायरी के लाइन के अंदर रहे। चलते हैं अगले रूल पे, <clears throat> upward and downward S H. अब आपको ये पता है कि एस एच एक तो हम लोग ऐसे लिखते हैं जो कि हमारा ऊपर से नीचे की ओर आता है, और एक नीचे से ऊपर की ओर लिखते हैं। दोनों मोशंस में हम लोग एस एच लिखते हैं, जो भी कन्वीनियंट हम लोग को लगता है। रूल देखो क्या है, the curve S H joined to another curve generally follows the motion of that curve. यानी कि एस एच जो है वो अगर किसी भी कॉन्सोनेंट के साथ जुड़ता है तो वो कॉन्सोनेंट जिस मोशन में चल रहा है उसी मोशन में हम लोग एस एच के एस एच के कॉन्सोनेंट को भी चलाते हैं। जैसे एफ देखो, एफ डाउनवर्ड चल रहा है तो इसको भी हम लोग डाउनवर्ड से अपवर्ड चला देंगे, यानी एफ ऊपर से नीचे आ रहा है तो ये भी नीचे से ऊपर इसको चला देंगे ताकि ये एक कर्व बन जाए। अब ये आई लगा दिया तो ये फिश हो गया।
अब देखो एम नीचे की ओर चल रहा है तो इसको और नीचे की ओर चला के एस एच बना देंगे, ना कि इसका डायरेक्शन यहीं से चेंज करके ऊपर बना दें। हमें जो है वो डायरेक्शन को फॉलो करना है। जैसे यहाँ फिश था तो फिश ऐसे चल रहा है तो इसको चलने दे चलने दिया हमने, ऐसे जोड़ दिया, ना कि यहाँ से इसका डायरेक्शन काट के नीचे कर दिया। कर सकते थे नीचे भी इसको, अगर आप फिश चाहे फिश पढ़ सकते हो, लेकिन ये इजी रहता है हमारे लिए। डायरेक्शन को बिना चेंज किए अगर हम लोग आउटलाइन पूरी कर लेते हैं तो वो ज़्यादा टाइम एफिशिएंट हो जाता है। उसी तरह देखो यहाँ लैश, लैश में भी एल ऊपर की ओर चल रहा था, उसको हमने नीचे की ओर एस एच लगा दिया। अगर हम लोग ऐसे करते तो ये डायरेक्शन चेंज हो जाता, ठीक है। When joined to a straight stroke, S H is generally written downward. जब कोई स्ट्रेट स्ट्रोक जैसे कि सी एच के साथ एस एच को लगाते हैं, चेरिस में जैसे सी एच ई आर और एस एच, तो एस एच डाउनवर्ड होता है। किसी भी स्ट्रेट अप स्ट्रोक में लगाते हैं अगर, तो एस एच ज़्यादातर केस में डाउनवर्ड होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर केस में डाउनवर्ड हो, किसी किसी जगह अपवर्ड भी लगा सकते हैं। जैसे देखो, but it is written upward after the heavy stroke. अब ये सी एच था, लाइट स्ट्रोक था, और यहाँ पे देखो ये डी है, यहाँ पे डी है, डी के जैसे एग्जांपल लो डैश, तो डैश में ये हमने अपवर्ड कर दिया, ये डी के साथ एस एच हमने ऊपर कर दिया। तो ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ हम नीचे ही लगाएंगे, जो भी कन्वीनियंट लगेगा हम लगाएंगे, लेकिन अगर आप रूल फॉलो करोगे तो आउटलाइंस आपके सुंदर और अच्छे लगेंगे, आपको पढ़ने में भी इजी रहेगा। अगले रूल पे चलते हैं। After a straight down stroke with an initial attachment, S H is generally written on the opposite side to such attachment. तो ये रूल मैंने पहले भी आपको बताया है, लेकिन एस एच के कनेक्शन नहीं बताया है। ये बताया था मैंने एस का सर्कल, एस टी का लूप, एस टी आर का लूप और जो इनिशियल हुक्स थे उनसे रिलेटेड कर रिलेट करके एक रूल था कि अगर यहाँ पर हुक लगा हुआ है तो शन हुक इसके अपोजिट साइड में लगता है, यहाँ पे एल का हुक है तो शन हुक इसके अपोजिट में लगता है, यहाँ पे एस का लूप है तो शन हुक या एन जो है वो ये एफ भी इधर अपोजिट लग रहा है। तो ये रूल पहले से चलता आ रहा है कि अगर कहीं पे इनिशियल कोई हुक है या इनिशियल लूप है तो अगर हम लोग शन हुक लगाते हैं तो ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाते हैं, ठीक है। तो यही रूल यहाँ भी देखो कंटिन्यू हो रहा है कि यहाँ पे अगर कोई भी इनिशियल अटैचमेंट आता है जैसे कि एस पी ए, तो स्पेशियस लिखना है, एस पी ए आ गया, तो हम लोग एस एच एस इधर भी लिख सकते हैं और एस एच एस इधर भी लिख सकते हैं। लिखेंगे किधर, तो हम लोग लिखेंगे डाउनवर्ड, क्योंकि इधर तो हमारा एक लूप आ गया तो हम लोग लिखेंगे इसके अपोजिट में, ठीक है। उसी तरह देखो ये ब्लश है तो बी एल यहाँ पे हुक आ गया तो हम लोग अब इधर नहीं लिखेंगे एस एच को, अब एस एच को इधर लिखेंगे, ठीक है। अब जैसे ब्रश है, ब्रश में ये इधर लेफ्ट साइड में आर लग गया तो एस एच को इधर लिख देंगे अपोजिट साइड में। सिंपल सा रूल है। चलते हैं आगे। कुछ हमारे पास फ्रेजेज हैं। अब जैसे आपने ये पहले पढ़ा था कि अगर एक छोटा सा सर्कल एक छोटा सा सर्कल अगर लाइन के ऊपर है, एबव द लाइन है, छोटा सा सर्कल है, तो उसको हम लोग एज पढ़ते थे, ठीक है, एज और हैज़, एज और हैज़ पढ़ते थे। और अगर वो लाइन पर होता था तो इज़ और हिज पढ़ते थे। अब अगर यही सर्कल बड़ा हो जाए तो उसको एज इज़ पढ़ेंगे और लाइन पर हो जाए तो इज़ एज पढ़ेंगे, ठीक है। अगला देखो, आपको पता ही ये है दिस, दिस छोटा वाला सर्कल दिस, लेकिन इसी में हम अगर दो एस लगा दें तो ये दिस इज़ हो जाएगा, ठीक है। ये है एल ए और एस टी का लूप, लास्ट, लास्ट में लगा दिया आर, तो ये हो गया लास्ट ईयर, ठीक है। ये है ए और टी एट, इसमें लगा दिया एस टी, एस टी का लूप, तो एट एस्ट हो गया, तो एट एस्ट मतलब एट फर्स्ट, ठीक है। ये जे, जे में लगा दिया एस टी, तो हो गया जस्ट, लगा दिया एन, जस्ट एन, और ये आओ का डिप्थोंग है तो ये हो गया जस्ट नाउ। आगे चलते हैं, समरी देख लेते हैं हम लोग एक बार। समरी का पहला पॉइंट कह रहा है when sorry the upward form of L is most commonly written. ये तो मालूम है आपको कि हम लोग एल का अपवर्ड फॉर्म सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। When immediately preceding or following a circle which is attached to a curve, L follows the direction of the curve. ये भी रूल मैंने बताया अभी आपको कि अगर एल किसी भी ऐसे स्ट्रोक के साथ जुड़ा है जिसमें कि एस का सर्कल है और कोई कर्व है और उसके पहले है तो वो उसी मोशन को फॉलो करता है। तीसरा पॉइंट देखो, final L is written downward after N and N G and derivative of words similar to manly. तो यहाँ पे मैनली का एग्जांपल मैंने पहले भी दिया कि ये मैन ली, ये नीचे की ओर एल आ रहा है, डाउनवर्ड आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर एन जी है। एन और एन जी के बाद एल को हमेशा हम लोग डाउनवर्ड लिखते हैं और इसके डेरिवेटिव्स में भी हम लोग डाउनवर्ड लिखते हैं। जैसे मैन, मैनली से अगर मैनली नेस बनता है तो भी ये हमारा एल डाउनवर्ड रहेगा, ना कि हम लोग ऊपर करके एन एस लगा देंगे, ठीक है। अगला रूल देखते हैं, सॉरी अगला point, when preceded by a vowel and followed immediately by a horizontal, initial L is written downward. तो ये भी क्लियर सी बात है कि अगर वॉवेल पहले है एल के और उसके बाद कोई हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक है तो हम लोग एल को क्या लिखते हैं, डाउनवर्ड लिखते हैं। जैसे मैंने अभी लाइक और एलाइक का एग्जांपल दिया था कि देखो एलाइक है तो ए वॉवेल आ गया, एल डाउनवर्ड होगा और के होगा क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक है, और लाइक है तो लाइक के लिए एल आई के, क्योंकि एल के बाद वॉवेल है तो एल अपवर्ड होगा। यहाँ एल के पहले वॉवेल आ गया और उसका स्ट्रेट स्ट्रोक यानी कि हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक, तो ये डाउनवर्ड एल होगा।
फिफ्थ पॉइंट देखो, after F V S K और a straight up stroke final L is written upward when followed by vowel. तो अगर कोई वर्ड बन रहा है एफ से या वी से या एस के से, ठीक है, और उसके बाद एल आ रहा है, ठीक है, और उसके बाद कोई वॉवेल नहीं है यहाँ पे, तो ये एल डाउनवर्ड होगा, और अगर इसके बाद कोई वॉवेल है तो एल अपवर्ड होगा। सिंपल सा रूल था। आगे चलते हैं। Medial L is generally written upward, कि अगर एल बीच में आया तो उसको हम लोग अपवर्ड लिखते हैं। सातवां point, stroke S H following a straight down stroke having an initial attachment is written opposite to the initial attachment. In other cases the form is used which gives better joining. तो अगर कोई डाउन स्ट्रेट डाउन स्ट्रोक है, जैसे टी है, सी एच है, पी है, तो ज़्यादातर हम लोग एस एच को जो है अगर कोई इनिशियल अटैचमेंट है तो उसका अपोजिट में लिखते हैं, ठीक है। और इनिशियल अटैचमेंट अगर नहीं है तो जो भी हमारा कन्वीनियंट रहता है, अगर नीचे से ऊपर की ओर कन्वीनियंट है तो वो लिख लेते हैं, नहीं तो ऊपर से नीचे की ओर लिख लेंगे, ठीक है। स्ट्रोक के ऊपर भी लिख सकते हैं या फिर स्ट्रोक के नीचे भी लिख सकते हैं, जो भी कन्वीनियंट लगे जोड़ने में। लेकिन हमारा मकसद सिर्फ ये होना चाहिए कि जो स्ट्रोक बने वो हमारा डायरी का ऊपर वाला लाइन और नीचे वाले लाइन को क्रॉस ना करे। क्रॉस अगर करता है तो थोड़ा सा करे, ज़्यादा क्रॉस ना करे। ये नहीं कि तीसरी लाइन के बीच तक चला आया स्ट्रोक तो फिर वो आपका आउटलाइन परफेक्ट नहीं माना जाएगा। तो उसको आप कोशिश करो कि अगर ये डायरी के दो लाइनें हैं और अगर आपका फर्स्ट वॉवेल का कोई आउटलाइन है तो आप यहीं से स्टार्ट करो, सेकंड का है तो यहाँ से और थर्ड का है तो थ्रू द लाइन जाओ, लेकिन यहाँ तीसरे लाइन के बीच से नीचे नहीं जाना है, इसके ऊपर ही रहना है, इसके नीचे नहीं जाना, ठीक है। तो ये समरी हो गई यहाँ पे ख़त्म, ये चैप्टर भी ओवर हो चुका है। अगला चैप्टर हम लोग करेंगे चैप्टर ट्वेंटी, और अगर आपने पीछे के अठारह चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो आप उनको शुरू से एक बार देख लो। अगर आप लोग कुछ भूल रहे हो तो रिवाइज़ कर लो, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब तो कर ही देना। Thank you.